बढ़ गई कोच के चयन को लेकर किचकिच। पहले शास्त्री ने किया था गांगुली पर अटैक, अब गांगुली ने किया शास्त्री पर पलटवार। इस आगाज का अंजाम क्या होगा? कोच के सिलेक्शन पर टीम India के पूर्व कप्तान Sourav Ganguly और पूर्व टीम डायरेक्टर Ravi Shastri के बीच शुरू हुई तकरार में अब दोनों दिग्गज खुलकर सामने आ गए हैं। Ravi Shastri ने जब cricket सलाहकार समिति के सदस्य Sourav Ganguly के कोच के इंटरव्यू के समय अनुपस्थित रहने पर सवाल उठाया था, तो गांगुली ने उस पर पलटवार करते हुए पूछा कि आखिर इतने अहम इंटरव्यू के समय Ravi Shastri खुद उपस्थित क्यों नहीं थे। Sourav Ganguly ने कहा कि Ravi Shastri के बयान से उन्हें बेहद आश्चर्य और दुख हुआ।
As I said, I'm, I'm saddened and disappointed to get such a remark, and there has been no disrespect to anyone. Uh, B C C I was aware of, of, of the five o'clock B C, of C A B Working Committee meeting. I don't think he's aware of all this, Ravi. So I don't think he shouldn't have he should have said what he said.
गौरतलब है कि शास्त्री उस समय छुट्टी मनाने बैंकॉक गए हुए थे और Head Coach का इंटरव्यू वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए दिया था। इस पर भी गांगुली ने शास्त्री को सलाह दी कि उन्हें इंटरव्यू में खुद पहुंचना चाहिए, न कि छुट्टियां मनाते हुए वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से इंटरव्यू देना चाहिए।
बिल्कुल, अगर अगर उन्होंने if he's advised me to be there in a meeting, he should also make sure that he attends uh, such meetings, because it's one of the most high-profile jobs in the country. You know, we can understand family commitments, we can understand emergencies, but not holidays on the beach in Bangkok.
Interview में B C C I के तीन सलाहकारों में से सचिन तेंदुलकर और वी वी एस लक्ष्मण तो उपस्थित थे, लेकिन Sourav Ganguly बंगाल cricket एसोसिएशन की मीटिंग में व्यस्त होने का हवाला देते हुए नहीं आए थे। वहीं गांगुली और कुंबले का पक्ष लेते हुए क्रिकेटर गौतम गंभीर ने भी Ravi Shastri पर बड़ा हमला किया है। गंभीर ने कहा, शास्त्री ये स्वीकार नहीं कर पा रहे हैं कि वो कोच नहीं हैं और कहते हैं कि टीम India उनके अंडर में पिछले अट्ठारह महीनों में काफी सक्सेसफुल रही है, लेकिन मुझे लगता है कि ये कोई बड़ी अचीवमेंट नहीं है। उन्होंने कभी इसके बारे में बात नहीं की जब टीम India बांग्लादेश में वनडे सीरीज हारी, साउथ अफ्रीका से वनडे सीरीज हारी, दो वर्ल्ड कप हारी। कुंबले टीम India के कोच इसलिए बने हैं क्योंकि वो मेहनती हैं। आपको बता दें कि कुंबले से जब इस विवाद के बारे में बात की गई तो उन्होंने इस सारे विवाद को खारिज कर दिया, लेकिन गांगुली के शास्त्री पर पलटवार के बाद लगता है कि टीम India के कोच पद का विवाद जल्दी थमने वाला नहीं है। N M F news की रिपोर्ट।